हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है 21 अक्टूबर 2022 और आज की 12 इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ। दोस्तों HPU B.ED वालों के लिए जो बीएड के छात्र हैं, बीएड की काउंसलिंग है, उनके लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट, नई अपडेट यहाँ पर आई हुई है, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। बाकी और बहुत सारी अपडेट्स हैं, सब कुछ हम यहाँ पर देखने वाले हैं। चलिए फिर शुरू करते हैं पहली अपडेट के साथ। आज कोविड की अपडेट नहीं आई थी तो आज कोविड वाले अपडेट नहीं रहेगी इस वीडियो में, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं फिर पहली अपडेट के साथ। ये रही धनतेरस कल, महंगाई के बाद बावजूद राजधानी के बाज़ारों में उमड़ी भीड़। कांस्य और तांबे के बर्तन महंगे, कारोबार बीस फीसदी ज़्यादा रहने की उम्मीद। गहनों का बम्पर कारोबार, चल रही बुकिंग। तो यहाँ पर धनतेरस के त्यौहार के लिए राजधानी के बाज़ार सज गए हैं। इस त्यौहार से पहले ही शहर के बाज़ारों में खरीदारों की भीड़ उमड़ रही है। वीरवार को भी शहर के बाज़ार पैक रहे। दुकानदार दुकानों पर जो है खरीदारों की भारी भीड़ देखने को मिली। लो, लोअर बाज़ार में दिन के समय पैदल चलते तक की जगह नहीं बची थी। कारोबारियों के अनुसार इस बार जो है राजधानी में बर्तन कारोबार बीते साल से बीस फीसदी तक ज़्यादा रह सकता है। धनतेरस इस बार दो दिन मनाया जाएगा, ऐसे में खरीदारी बम्पर होने वाली है। शहर के बर्तन कारोबारियों ने धनतेरस के लिए इस बार ज़्यादा स्टॉक मंगवाया है। स्टील और एल्यूमिनियम के बर्तनों के अलावा कांसे की थाली और तांबे के बर्तनों की काफ़ी मांग है। कांसे और तांबे के रेट इस बार बढ़े हैं। कांसे के बर्तन 1600 से 1800 रुपये प्रति किलो की दर से बिक रहे हैं। तांबे के बर्तन के दाम 900 से 1200 रुपये प्रति किलो हैं। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। इन बर्तनों की ज़्यादा है मांग। कांसे की थाली, तांबे का जग, तांबे का लोटा, तांबे का गिलास। दो दिन मनेगा धनतेरस। तो 22 और 23 अक्टूबर दोनों दिन धनतेरस का शुभ मुहूर्त रहने वाला है। तो इस बार जो है दो दिन धनतेरस रहेगा। ओके, तो ये दोस्तों आप इधर देख सकते हो, यानी कि कल और परसों दोनों दिन इसका शुभ मुहूर्त है धनतेरस का। ओके, नेक्स्ट अपडेट ये रही। फेसबुक फेसबुक पर लिखा चुनाव लड़ूंगा पर पैसे नहीं हैं। दस घंटे में 800 लोगों ने दिया चार लाख चंदा। भाजपा से टिकट ना मिलने पर बिलासपुर सदर से निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे सुभाष शर्मा। आज करेंगे नामांकन, भाजपा की बढ़ सकती हैं मुश्किलें। भाजपा से टिकट ना मिलने पर बिलासपुर सदर से सुभाष शर्मा ने निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। सुभाष शर्मा शर्मा जो है शुक्रवार को अपना नामांकन करेंगे। पार्टी से अनदेखी कर पर उन्होंने फेसबुक फेसबुक पर लिखा कि बस चुनाव तो लड़ना चाहता है लेकिन उसके पास पैसे नहीं हैं। इसके साथ ही उन्होंने अपना बैंक खाता नंबर भी शेयर किया। इसके बाद करीब 10 घंटे में 800 से ज़्यादा लोगों ने उनके खाते में करीब 4 लाख रुपए सहायता राशि चंदे के रूप में दी है। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। हमीरपुर में जी अब जो है 25 को ड्राइविंग टेस्ट नहीं होंगे। तो जिला मुख्यालय में 25 अक्टूबर को क्षेत्रीय परिवहन अधिकारी कार्यालय के माध्यम से प्रस्तावित ड्राइविंग टेस्ट स्थानीय अवकाश एवं प्रशासनिक कारणों से स्थगित कर दिए गए हैं। क्षेत्रीय परिवहन अधिकारी कार्यालय हमीरपुर से प्राप्त जानकारी के अनुसार टेस्ट की जो नई तिथि है वो शीघ्र ही निर्धारित कर दी जाएगी। तो फिलहाल जो 25 को आपके ड्राइविंग टेस्ट होने थे वो अब नहीं होंगे, उनको स्थगित कर दिया गया है। अब जो नई डेट्स हैं वो आपको जल्द ही बता दी जाएंगी। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। दिवाली के चलते विद्युत बोर्ड कर्मियों की छुट्टियों पर रोक, फील्ड कर्मचारियों को त्यौहार अब तब अब सिर्फ अति आवश्यक मामलों में मिलेगा अवकाश। तो दिवाली के चलते बिजली बोर्ड ने फील्ड कर्मचारियों की छुट्टियों पर रोक लगा दी है। इस दौरान सिर्फ अति आवश्यक मामलों में ही कर्मचारी छुट्टी ले पाएंगे। इसके साथ कर्मचारियों को हिदायत दी गई है कि दिवाली से एक दिन पहले और त्यौहार के किसी भी दिन किसी भी प्रकार का कट ना लगाएं। बिजली की आपूर्ति निर्बाध निर्बाध रूप से की जाए। बोर्ड ने शहरों के पाँच पांचों सब डिवीज़न के तहत आने वाले सभी क्षेत्र के क्षेत्रों के निर्बाध आपूर्ति के लिए फील्ड में एक सौ अस्सी कर्मचारियों की ड्यूटी लगाई है। यह कर्मचारी शिफ्टों में चौबीस घंटे ड्यूटी पर तैनात रहेंगे। बोर्ड ने सर्दियों से पहले ही सभी सब डिवीजनों की विद्युत लाइनों की मरम्मत और रखरखाव का कार्य शुरू कर दिया था। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। पद्मदेव कॉम्प्लेक्स में नहीं जमा हो रहे बिल। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। हिमाचल में करोड़ों की सेब अर्थव्यवस्था पर संकट, उपेक्षा झेल रहे बागवान। न छोटे कोल्ड स्टोर मिले न विदेशी। सेब पर लगा सौ प्रतिशत आयात शुल्क, पाँच हज़ार करोड़ का हर साल कारोबार, अठारह फीसदी जीएसटी का मसला भी लटका। विदेशी के आगे फीके पड़ने लगा हिमाचली सेब। तो हिमाचल में पाँच पाँच हज़ार करोड़ की सालाना सेब अर्थव्यवस्था पर संकट छाया हुआ है। सत्ता में कोई भी सरकार रही हो, लेकिन बागवानों को उपेक्षा का दंश झेलना पड़ा है। कांग्रेस और भाजपा की सत्ता पर रहते हुए विदेशी सेब पर आयात शुल्क सौ फीसदी लगाने की मांग प्रदेश के बागवान प्रमुखता से कर रहे हैं, लेकिन सुनवाई आज दिन तक नहीं हुई है। कश्मीर की तर्ज पर हिमाचली सेब को न्यूनतम समर्थन मूल्य भी नहीं मिला है। कश्मीर कश्मीर की तर्ज पर बागवानों को नहीं मिला सेब का एमएसपी, प्रोसेसिंग यूनिट लगने का भी अभी इंतज़ार। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। त्योहारी सीजन में नहीं सताएगी प्याज और दालों की महंगाई, दिसंबर तक कीमतें नहीं बढ़ेंगी। उपभोक्ता मामलों के सचिव ने कहा, प्याज और दाल का पर्याप्त स्टॉक, बेमौसम बारिश का मामूली असर। तो अभी जो है कीमतें नहीं बढ़ेंगी प्याज और दालों की, आपको जो है महंगाई नहीं सताएगी, दिसंबर तक तो नहीं बढ़ेगी, ऐसा यहाँ के यहाँ पे कहा जा रहा है। इसमें चौवन लाख टन प्याज राज्यों को जारी किया गया है। दालों के मामले में उन्होंने कहा कि देश में उड़द, मूंग और मसूर का बफर स्टॉक तैंतालीस लाख टन से अधिक है।
तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। नेक्स्ट अपडेट ये रही, 2023 जून में लॉन्च होगा चंद्रयान तीन अबोर्ट मिशन का परीक्षण में भी करेंगे इसरो प्रमुख। पिछली बार से बेहतर चंद्रयान। इसरो ने अगले चंद्रयान मिशन को लेकर कमर कस ली है। इसरो का इरादा चंद्रयान तीन को 2023 जून में लॉन्च करने का है। इसके लिए चांद पर चलने के लिए ज़्यादा मजबूत रोप रोवर को भी तैयार किया गया है, जिससे चंद्रमा की सतह की को बेहतर तरीके से जांचा परखा जा सके। अगले साल ही इसरो गगनयान के लिए अबोर्ट मिशन का भी पहला टेस्ट करेगा। ये भारत का किसी इंसान को लेकर अंतरिक्ष में तैयारी जाने की तैयारी में एक बड़ा कदम साबित होगा। पिछली बार से बेहतर होगा चंद्रयान। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। नेक्स्ट अपडेट ये रही, रोहतांग अटल टनल में बर्फबारी, सराज में गिरे ओले, कांगड़ा में बरसे बादल। तो हिमाचल प्रदेश में कई क्षेत्रों में वीरवार को जो है मौसम का मिजाज बिगड़ा रहा। रोहतांग, केलांग, अटल टनल, कोकसर, चंबा की भरमौर की चोटियों, मणिमहेश और साचपास में बर्फबारी हुई। वहीं मंडी जिले के सराज में जंजैहली के साथ लगते दर्जनों गाँव में बारिश के साथ ओले गिरे। इससे मटर की फसल को नुकसान हुआ। वीरवार दोपहर करीब एक बजे इन सभी जगहों पे जो है ओलावृष्टि हुई है। कांगड़ा और धर्मशाला की बात करें और यहाँ पे तो तेज़ हवाओं के साथ खूब बादल बरसे हैं। इससे धान की कटी हुई फसल को नुकसान हुआ है। राजधानी शिमला में वीरवार को हल्के बादल छाए रहने के साथ धूप खिली रही। कई इलाकों में बारिश, बर्फबारी से प्रदेश में ठंड बढ़ गई है। बाकी न्यूनतम तापमान यहाँ पे कितना है वो आप यहाँ सॉरी अधिकतम तापमान कितना है वो आप यहाँ पर देख सकते हो। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही, नायब तहसीलदार की प्रारंभिक परीक्षा 30 अक्टूबर को। तो अपने आप जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। Hppsc Shimla की तरफ से जो है नायब तहसीलदार परीक्षा का जो शेड्यूल है वो तय हो चुका है और 30 अक्टूबर को आपका एग्ज़ाम होगा। इसके रिगार्डिंग मैं कल भी आपको नोटिफिकेशन बता चुका हूँ। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, C E T C TET के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया इकतीस अक्टूबर से शुरू होगी। तो अभी ऑफिशियल जो फुल नोटिफिकेशन है, फुल डिटेल वाला नोटिफिकेशन है वो भी आना है। शॉर्ट नोटिफिकेशन दोस्तों आ चुका है। ऑनलाइन आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि चौबीस नवंबर, परीक्षा दिसंबर से जनवरी के बीच में होगी। तो आपका एग्ज़ाम जो है दिसंबर या जनवरी में होगा CTET का। अभी नोटिफिकेशन आएगा फुल डिटेल्स वाला, क्योंकि अभी शॉर्ट नोटिफिकेशन आया उसमें फ़ीस वगैरह बताई हुई है और डेट्स बताई हुई हैं। अभी डिटेल्ड नोटिफिकेशन आएगा उसमें पूरा पता चल जाएगा आपको, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, बहुतकनीकी संस्थानों में प्रवेश का अंतिम अवसर। तो कल प्रदेश भर में संस्थान स्तर पर करवाई जाएगी अंतिम स्पॉट काउंसलिंग। पैट की 505, लीट की एक सौ नवासी सीटें अभी भी हैं खाली, तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो। M B B S B D S की पहली मेरिट सूची आज होगी जारी। atal medical विश्वविद्यालय की एम बी बी एस और बी डी एस की पहले राउंड की काउंसलिंग के शेड्यूल में आंशिक बदलाव किया है। उन्नीस को जारी होने वाली फाई, फाइनल कैटेगरी वाइज मेरिट सूची अब इक्कीस अक्टूबर को जारी की जाएगी। बाईस अक्टूबर को कॉलेज चॉइस भरी जाएगी। तेईस तेईस से सत्ताईस तक अन्य औपचारिकताएं पूरी की जाएंगी और उनतीस को पहले राउंड की प्रोविजनल सीटों का आवंटन किया जाएगा और फिर इकतीस अक्टूबर को पहले राउंड की फाइनल सीटों का आवंटन इकतीस अक्टूबर को होगा। ठीक है, एम डी, एम एस और डी एन बी की दो सौ सीटें आवंटित। इधर देखिए तो संस्कृत में डिप्लोमा सर्टिफिकेट कोर्स के लिए करवाएं पंजीकरण एच पी टी यू। इकतीस तक समर्थ पोर्टल पर ऑनलाइन पंजीकरण कर सकते हैं अभ्यर्थी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। तो ये आ गई दोस्तों आप सभी के लिए एक मोस्ट इम्पोर्टेंट अपडेट। खाली बीएड सीटें भरने के लिए प्रक्रिया में छात्रों को प्रक्रिया में छात्रों को गुमराह कर रहे निजी कॉलेज। तो ये, ये मुझे भी कमेंट कर रहे थे कि सीटें हैं बट वहाँ पे बोल रहे हैं सीटें नहीं हैं। जैसे किसी कॉलेज में सीटें हैं बट आपको कोई बता रहा है कि सीटें नहीं हैं, तो उसके बारे में ही है। एच पी यू कसेगा नकेल, छात्र विश्वविद्यालय और शिक्षा विभाग को मेल कर सकेंगे शिकायत। निजी कॉलेजों को रिक्त सीटों के ब्यौरे के अनुसार स्वीकार करने होंगे आवेदन। एच पी यू में एच पी यू में बीएड काउंसलिंग का वीरवार से स्पॉट एडमिशन का दौर शुरू हुआ है। विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर कॉलेज बार उपलब्ध खाली सीटों के ब्यौरे के अनुसार सभी निजी कॉलेजों को बीएड की सीटों के लिए छात्रों के लिखित आवेदन स्वीकार करने होंगे। आवेदन स्वीकार न करने वाले या छात्रों को इस बारे में सीटें खाली ना होने की गलत सूचना देने के बारे में देने वाले कॉलेजों के खिलाफ विश्वविद्यालय कार्रवाई करेगा। विश्वविद्यालय के शिक्षा विभाग अध्यक्ष प्रोफेसर अजय अत्री ने कहा कि उनके पास इसी तरह से छात्रों की शिकायतें आ रही हैं। गुमराह करने वाले कॉलेजों के खिलाफ छात्र सीधे विश्वविद्यालय के शिक्षा विभाग के email ID education dot H P U at the rate Gmail dot com पर शिकायत कर सकेंगे। विभाग ऐसे कॉलेजों के खिलाफ कार्रवाई कर एन सी टी ई को भी इसकी सूचना देगा। विश्वविद्यालय को शिकायतें मिल रही हैं कि कुछ निजी कॉलेजों ने अपने स्तर पर ही छात्रों को बीएड में प्रवेश देने की बात कहकर पैसे तक ले लिए हैं। कहा कि वेबसाइट पर दिए गए हर कॉलेज में उपलब्ध खाली सीटों के ब्यौरे के अनुसार कॉलेजों को छात्रों के तीन दिन तक आवेदन स्वीकार करने होंगे। सत्ताईस को मेरिट जारी होगी। उन्होंने कहा कि उन्होंने किया कि कहा कि छात्रों को कॉलेजों में जाकर लिखित में आवेदन करना होगा। जिन छात्रों ने पहले काउंसलिंग के लिए आवेदन कर फीस जमा की है उन्हें दोबारा फीस जमा नहीं करनी पड़ेगी। और नए सिरे से काउंसलिंग व प्रवेश के लिए आवेदन करने वाले छात्रों को ऑनलाइन तय पाँच सौ रुपये फीस जो है जमा करवानी होगी। तो दोस्तों ये इसलिए है क्योंकि कुछ यहाँ पे बोल रहे थे कि हमने जब कॉलेज में पता किया तो वो बोल रहे हैं कि सीटें खाली नहीं हैं, बट जो नोटिफिकेशन में उसमें सीटें हैं। तो उसके बारे में यहाँ पे आज यहाँ पे जो है एच पी की तरफ से अपडेट आई हुई है कि अगर ऐसा आपके साथ होता है तो आप इसके ऊपर जो है ईमेल आप कर सकते हो, शिकायत कर सकते हो education dot H P U at the rate Gmail dot com, जो कि एक अच्छी बात है क्योंकि ऐसे बहुत सारे छात्र जो हैं रह रहे हैं बिना एडमिशन के, क्योंकि उनको बताया जा रहा है कि सीटें नहीं हैं, है ना। और सीटें जो नोटिफिकेशन होता है उसमें सीटें बताई होती हैं कितनी सीटें हैं। तो इससे अब थोड़ा बहुत आपको जो है इसे अब कोई आपको ये नहीं बोलेगा कि सीटें नहीं, अगर सीटें होंगी तो अगर ये न्यूज़ किसी ने <laughs> पढ़ी होगी तो फिर तो उनको सच ही बताना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे भी लिखा गया है कि शिकायतें आ रही हैं, छात्रों की शिकायतें उनके पास भी पहुँची है, जो एच पी यू के विभाग विभागाध्यक्ष हैं उनके पास भी ऐसी शिकायतें इनको मिली हैं। तो इसके इसी कारण इन्होंने फिर ये ईमेल आईडी यहाँ पे जारी की है। यहाँ पर आप बता सकते हो कि इस कॉलेज में सीटें हैं और यहाँ पे हमको जो है आ, मना कर रहे हैं सीटें देने के लिए, ठीक है। बाकी पूरा नोटिफिकेशन आप अच्छे से पढ़ लेना और एच पी यू इस पर ऊपर जो है नकेल कसेगा, ठीक है। बाकी दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.